मानसिक शक्ति के इस कारिक्रव में आपका स्वागत है, मैं हूँ अमरे श्यवास्तवा साइक्याटिस्ट इस कारिकर में हम हर दिन चर्चा करते हैं हमारे विद्यारतियों के बारे में, छात्रों के बारे में, उनके जीवन के बारे में, उनकी समस्याएं, उनके मानसिक समस्याएं, पढ़ाई लिखाई की समस्याओं से होने वाले मन पर जो दबाव का आलम होता है, जिसे वे कह नहीं जाते ऐसी कुछ हलकी फिलकी बाते होती रहती हैं लेकिन हमेशा ये बाते हलकी फिलकी नहीं रहे जाते हैं चात्रों की समस्याएं बढ़ती जा रही हैं और वे कदम कदम पर नए नए तरह की चिनोतियां पीश कर रहे हैं हर दिन कोई नए कोई खबर आती है कि कहीं पर कोई आत्मात्या क्या प्रयास करता है तो कहीं कोई मानसी ग्रूप से डिप्रेशन में एंग्जाइटी में साइकोसिस में अलकोहल भांग नशे की आलम में पाया जाता है ऐसा नहीं है ये कि ये समस्याएं पहले नहीं थी लेकिन इनका रस ये सुरूप इतना बड़ा नहीं था और ये इतनी बड़ी समस्या उपन कर सामने नहीं आये थी कारण अनेक हैं लेकिन उनके उनकारण में जाने के पहले हमें यह जानने की आउशक्ता है कि यह समस्याइं क्यों सामने आ रही हैं और इसके लिए क्या किया जाना चाहिए एक बहुत बड़ा वर्ग ऐसा है जिस जिनके परिवार में समस्या होते छात्रों की समस्या, परिवार की समस्याओं का प्रतिबिम भी कहा जाता है कभी ऐसा लगता है कि ये बच्चे जो उठकर हॉस्टल्स में आ गए हैं या अपने ही शहर में दूसरे कॉलेज में जाते हैं या किसी गाउं से चल कर शहर में आए हैं उन्हें अपने तरह से जीवन जीने में जो धन राशी खर्चा करनी पड़ती है जो फीज देना पड़ता है और उनके माता पिता की जो चमताएं होती हैं उन दोनों का सामझ जस्या ताल में कहीं न कहीं खराब होता न ज़राता है इतना ही नहीं अनेक परिवारों में माता में पिता में स्वास्त की समस्याएं होती हैं और सबसे बड़ी बात यह होती है कि ये बच्चे एक बूझ लेकर घर से निकलते हैं ये प्रण लेना तो अच्छा है कि मैं कुछ करके दिखाऊंगा और मैं इसलिए करूंगा पास होता रहूंगा अच्छे नमबर लाऊंगा और अपनी competition के तैयारी करूंगा या उसमें सफल हूंगा वो इसलिए कि वे माता पिता की रणी है या उन पर इस बात का दैप्त है कि वे अपने आपको सफल सिद्ध करे क्या हूँ ऐसा सोचते हैं कि उनकी जो भी वर्थ है या जो भी उनका उनके जीवन का निचोड है वो सिर्फ इतना सा ही है कि उन्होंने अपने माता पिता के पताएगे रास्ते पर चलना निश्चित किया है मामला इतना आसान नहीं है चीज़ें उससे भी कहीं ज़्यादा जटल है और ये जटल क्यों हो गई है ये जटल होती हैं संबात के नहोने से तनाव के बारे में बात्चीत नहोने से तनाव कम करने के रास्ते मालूम नहोने से दोस्त कम होने से सामाजिक लगाव कम होने से एक दूसरे में घुलना मिलना एक दूसरे को समझना ये रीतियों में शायद कहीं कुछ कमी आई है समाज में परिवर्तन आया है इसलिए जिस बोज को लोग पहले मिल जुल कर उठा लेते थे अब वो एक सर पर समा गया है और इसलिए वो बोज बहुत जादा दिखाई पड़ता है झाल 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 झाल